Johar Hazaribagh, मैं फैज़ अनवर, आप देख रहे हैं Johar Hazaribagh. अभी पूरे झारखंड में करम पूजा चल रहा है, तो क्या आप जानते हैं करम पूजा के बारे में? मेरे साथ मोनालिसा जी हैं, आज ये बताएंगी करम पूजा के बारे में क्या होता है, कब से चला आ रहा है। तो बहुत बहुत स्वागत है Johar Hazaribagh में। हम लोग जानना चाह रहे थे ये करम पूजा के बारे में आखिर क्या है, इतना बड़ा भव्य फेस्टिवल होता है झारखंड में।
सबसे पहले सबों को, दर्शकों को जोहार मेरी तरफ से और करम पूजा की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। ये एक प्रथा है जो चलती आई है, क्योंकि हम जानते हैं कि आदि आदिवासी जो मूलवासी हैं और जो सिर्फ पहाड़ों, जंगलों, जल और ज़मीन की लड़ाई लड़ते आए हैं, लेकिन उनका एक दूसरा पहलू है, दूसरा है चेहरा कि वो सिर्फ जल, जंगल, ज़मीन के लिए क्यों लड़ते आए हैं, क्योंकि वो प्रकृति के उपासक रहे हैं। उनके उनका जो प्रकृति के प्रति जो आभार रहता है वो फूट के दिखता है। और इस करम पूजा के समय में करम के जो फूल होते हैं, जब वो फूटते हैं और जो करम का जो पेड़ होता है उसकी पूजा की जाती है और ये दिया जाता है कि कृषि मतलब जो आपका जो अभी हमारा जो रोपा होता है, रोपा के बाद अच्छी फसल के लिए प्रार्थना की जाती है।
अच्छा।
और ये चीज़ कहा जाता है, ये पूजा होती है कि हे ईश्वर, हमें अच्छी फसल और धरती माँ को वहाँ पे दिया जाता है चढ़ावा, जावा चढ़ाया जाता है कि उन उनके तरफ से जो अच्छी फसल हुई है, ये फसल ता, ता उम्र और लंबे समय तक चलती रहे और ये एक धन्यवाद के तौर पे किया जाता है।
हम्म। तो ये क्या कौन लोग मनाते हैं, मतलब हिंदू धर्म में मनाया जाता है, आदिवासी मनाते हैं या फिर कौन मनाते हैं?
आदिवासी में कोई हिंदू कोई ये नहीं है, जैसे बांट दिया गया है ना धर्मों में, वैसा कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म।
आदिवासी आदिवासी ही रहता है, धर्म अलग है, जाति अलग है।
हम्म। हम्म। हाँ।
हमेशा आप देखिएगा, कहा जाता है जाति कभी नहीं जाती है, चाहे वो कुछ भी ये अगर हो जाए।
हाँ। हम्म।
अगर आप मतलब अगर पूछा जाए कि आदिवासी कौन है, तो आदिवासी सिर्फ और सिर्फ मूलवासी है।
हम्म।
और आदिवासी के सिर्फ दो दो ही ये प्रारूप है, एक होता है द्राविड़न और दूसरा होता है कोलेबेरियन।
हम्म। हम्म। अच्छा।
द्राविड़न जो होते हैं वो साउथ में आपको पाए जाएंगे और कोलेबेरियन जो हम लोग इधर से छोटा नागपुर प्लेटू में रहते हैं।
हम्म। हम्म। तो जैसे ये प्रकृति को thanks करना रोपा के बाद ये एक तरह का फेस्टिवल है। तो हम लोग देखते हैं कि रात में जो है लोग मनाते हैं, गाना बजाते हैं, डांस करते हैं, बीच में पेड़ का डाल रहता है वो। हाँ।
बिल्कुल बिल्कुल, ये ऐसा है कि इसमें जो जो प्रथा चली आई है उसमें दो कहानियां हैं।
हम्म। हम्म।
एक जो है भाई बहन के लिए भी आपका करम पूजा मनाया जाता है, भाई बहन का प्रतीक माना जाता है सूरज और चांद को।
हम्म। हम्म।
और उसमें क्या है कि ये आप खुद जानते हैं रात में चांद आती आता है तो उसमें उस समय में उन लोग पूजा करते हैं।
हम्म। अच्छा।
तो ये था कि सूरज भाई रहता है और चांद जो रहती है वो बहन रहती है।
हम्म। हम्म।
तो इस प्रकार से सूरज खफा हो जाता है, सूरज देवता खफा हो जाते हैं चांद से कि नहीं तुमको उसी लड़के से शादी करनी थी, ऐसा क्यों नहीं हुआ तुमको ऐसे।
अच्छा।
तो वो उनके मिलाप में, उनके संदर्भ में ये पूजा की जाती है कि सूरज और चांद के प्यार को प्रतीक मानकर कि वो कभी अपना दामन नहीं छोड़ते हैं।
अच्छा। हम्म।
अगर सवेरा होता है तो रात होती है, अगर सवेरा में आपको सवेरे में आपको अगर सूरज देखने मिलता है तो रात में आपको चंद्रमा देखने के लिए मिलेगा।
हम्म। हम्म। तो इसीलिए रात में भी लोग ऐसा करते हैं।
बिल्कुल। और
तो इसमें कुछ विशेष ऐसा कुछ पकवान भी बनता है कि जो लोग मिलने जाते हैं वो क्या करते हैं?
बिल
मतलब मान लीजिए कोई भी आदमी अगर गया, करम पूजा चल रहा है, आपके घर में फेस्टिवल चल रहा है, तो कुछ पकवान बनता है या फिर कुछ किसी तरह का पूजा होता है, क्या होता है उसमें?
बिल्कुल।
हम्म हम्म हम्म।
बिल्कुल, एकदम बनता है, हर प्रकार का पीठा बनता है, हर पक, प्रकार का आपको मड़वा से बना हुआ से लेके आपको सरई से लेके सब चीज़ का आपको पकवान मिलेगा।
हाँ। हम्म।
जो पकवान आप सोच सकते हैं कि आदिवासी मूल जाति क्या ये करते होंगे।
अच्छा।
बहुतों का कहना है कि उन लोग क्या खाता होगा, कंदमूल खाते होंगे, तो वही कंदमूल खा के आज हम लोग हुष्ट पुष्ट हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ज़्यादातर अगर देखिएगा तो आदिवासी मूलवासियों के बीच में आपको कभी बीमारी उतनी जल्दी नहीं मिलेगी और वो लोग प्रकृति के नज़दीक ही रहते हैं और उनका जो पकवान जो रहता है, मिठाई से लेके पीठा से लेके बर्रा कचरी से, ये सारी चीज़ें वो बनाते हैं और जैसे जावा जो उठता है ना, उसके पास वो लोग अपना ये करते हैं और जो मिलने जाता है उनके उनके साथ वो बांटते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। तो यही स्पेशल करम के बारे में बता रही थी मोनालिसा जी। और कुछ छूट गया है इसके बारे में बताने के लिए जो लोग नहीं जानते हैं, जो लोग आप लोग, क्योंकि आप लोग हमेशा बनाते आ रही हैं। हम्म।
देखिए, सबसे पहला पहला चीज़ है कि ये एक प्रेम का प्रतीक है।
हम्म।
आप करम पूजा को आजकल बहुत, मैं एक बस संदेश देना चाहूँगी कि जैसे लोग करम पूजा को ऐसा सोचते हैं ना कि अच्छा ठीक है करम पूजा हो गया, सरहुल आ गया, तो इसमें आदिवासी जो है वो पी के सिर्फ अपना मतलब अपने पी के रहते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये पीने का दिवस नहीं है, ये पीने का कोई प्रतीक नहीं है, कोई पूजा नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सिर्फ और सिर्फ जैसे महुआ हो गया या हड़िया हो गया, वो जो रहता था वो देवता को चढ़ाया जाता था।
हम्म। हम्म। अच्छा।
एक एक प्रतीक होता है कि चढ़ाना, वो चढ़ाया जाता। आज अगर आप देखें तो लोग इसको पी के एकदम अपने अपने मनाते हैं, उन लोग सोचते हैं।
हम्म। हम्म।
तो हम, मैं बस यही अपील करूंगी सबसे कि आप करम पूजा से लेके हर एक चीज़ मनाइए, लेकिन प्यार और सौहार्द सौहार्द से मनाइए और अपनी अपनी सीमाओं को देखिए।
हम्म।
पी, जैसे पीने का ये कोई प्रतीक नहीं है करम पूजा, और करम पूजा हमेशा से ही बहुत नज़दीक रहा है, मेरे तो करीबी रहा है, क्योंकि मैं बचपन से ही मैंने देखा है, गांव में देखा है, यहाँ जब मैं आई तो यहाँ भी मैंने देखा है।
बिल्कुल। हम्म।
तो बच्चियों, मैंने आज जो विलुप्त चीज़ हो रही है हमारे बीच में, उस संस्कृति को आज हमारे आज हमारे जो भी यु, युवा पीढ़ी है वो ज़िंदा रखे हुए हैं।
हम्म। तो जिंदा रखा जा रहा है। बिल्कुल।
तो यही आज हम लोग उम्मीद करें कि इस स्टोरी के बाद, इनके बाद जाएंगे गांव में और देखेंगे कि रात में आखिर करम पूजा कैसा होता है। पहली बार हम लोग जाएंगे ये देखने के लिए। पहले दिन में तो काफ़ी प्रोग्राम्स किए हैं, लेकिन रात में देखेंगे गांव में, घर में क्या माहौल रहता है। आज बारिश भी है तो पता नहीं प्रोग्राम सही से हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, लेकिन फिर भी कोशिश करेंगे करम पूजा को कवर करने का, एक्चुअली में होता कैसे है, क्या होता है। और जिस तरह से मोना जी ने बताया, वो जाके देखेंगे तो और मज़ा आएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
जोहार संग।